हेलो दोस्तों, हैप्पी न्यू ईयर, नए साल की हार्दिक शुभकामनाएं। आई होप आपका ये नया साल काफ़ी अच्छा जा रहा होगा और मैं आशा करता हूँ, भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि आपके लिए नया साल कुछ नई नई खुशखबरियाँ लेकर आए। और मैं तो लेकर ही आया हूँ आपके लिए न्यू ईयर की हमारी पहली इंग्लिश वीडियो। और दोस्तों आज हम इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं फ्रेजेस के बारे में। दोस्तों ये फ्रेजेस होती क्या हैं, इन फ्रेजेस का हमारे सेंटेंस के अंदर कितनी इंपॉर्टेंस होती है, ये आज हम जानने वाले हैं और आपको बताएंगे कुछ स्मार्ट फ्रेजेस। तो दोस्तों मैं अजीत कुमार स्वागत करता हूं आपका AMROZ INSTITUTE के YouTube Channel पर और ज्यादा बातें ना करते हुए स्टार्ट करते हैं हमारे की आज की वीडियो। तो दोस्तों सबसे पहले हम जानते हैं फ्रेजेस के बारे में, फ्रेजेस होती क्या हैं। दोस्तों फ्रेजेस को हिंदी में कहते हैं वाक्यांश, लेकिन हमें इस वाक्यांश का क्या करना है हमारी इंग्लिश क्लास के अंदर। दोस्तों फ्रेजेस कुछ छोटे स्मॉल सेंटेंसेस होते हैं जो आपके इंग्लिश सेंटेंस के अंदर या आपके हिंदी सेंटेंस के अंदर बड़ी आसानी से यूज किए जाते हैं और वो आपकी जो बात का जो वजन है, जो आपके कहने का जो अर्थ होता है, उसको बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखा देता है। और आज हम आपके लिए लेके आए हैं कुछ स्मार्ट फ्रेजेस। ये हमारे पास चार फ्रेजेस हैं और आज हम इन फ्रेजेस का मतलब जानेंगे। दोस्तों फ्रेजेस जब कभी भी आप यूज करें तो फ्रेजेस में कभी भी आपको उस फ्रेज का अलग-अलग वर्ड के मतलब निकालने अगर आप बैठेंगे तो आपको उनका वर्ड बिल्कुल समझ नहीं आएगा। लाइक अगर मैं ये कहूं a piece of cake, piece of cake, piece of cake मतलब केक का टुकड़ा। केक का टुकड़े से क्या मतलब है, क्या सेंटेंस बना इसका, कुछ समझ आया? नहीं आया। लेकिन जब मैं सेंटेंस में इसके अंदर यूज करूंगा तो आपको यहां पर इसके वर्ड्स का मीनिंग नहीं उठाना है दोस्तों, आपको इसका सेंस उठाना है कि इसके कहने का अर्थ क्या है, कहने का मतलब क्या है। तो दोस्तों a piece of cake का मतलब होता है आसान, जिसे हम कई बार कहते हैं इजी। अगर दोस्तों आपकी इंग्लिश काफ़ी अच्छी है तो आप अपने इंग्लिश सेंटेंसेस के अंदर इन फ्रेजेस का यूज़ करेंगे, और लेकिन अगर आपकी इंग्लिश इतनी अच्छी नहीं है तो आप इस छोटे से स्मॉल से फ्रेज को यूज़ करके आप बाकी अपने हिंदी सेंटेंस को इसमें यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, टीचिंग कराना इतना आसान नहीं है। मैंने कहा टीचिंग कराना इतना आसान नहीं है, इसको मैं इस तरीके से भी कह सकता था कि teaching is not a piece of cake. कई लोग कहते हैं जी पढ़ना तो बड़ा आसान होता है, पढ़ना ही तो है और क्या करना है। ऐसा नहीं है। Study is not a piece of cake, पढ़ना इतना आसान नहीं है। और आप तो इसको बड़ी अच्छी तरह से जानते भी होंगे, जब हम पढ़ने बैठते हैं तो सबसे पहले क्या आती है, नींद आती है। ऑब्वियसली पढ़ना भी इतना आसान नहीं होता है। ऑब्वियसली हर काम हर किसी के लिए आसान नहीं होते हैं, किसी के लिए इजी होते हैं तो किसी के लिए वो काम डिफिकल्ट होते हैं। तो दोस्तों मैंने बताना चाहा a piece of cake का मतलब होता है इजी। तो जब कभी भी आप कोई भी चीज़ कहना चाहें इजी, आसान, तो आप कह सकते हो a piece of cake. जैसे कि मैंने कहा कि teaching is not a piece of cake, पढ़ाना एक कोई केक का टुकड़ा नहीं है। तो अब हम बात करते हैं to be honest. To be honest, to be honest का दोस्तों यहां पर अगर आप इसका मीनिंग निकालने की कोशिश करें तो कुछ डिफरेंट मिलेगा, लेकिन यहां पर जो मीनिंग हमारे पास है वो है सच कहूं तो। सच कहूं तो, सच में बोलूं तो, रियलिटी में अगर मैं बताऊं तो, ये कुछ इसका सेंस है। जैसे कि सपोज कीजिए मैं आपसे पूछता हूं और कैसी रही party? To be honest party was so boring. To be honest party तो बिल्कुल बकवास थी यार। और एग्जाम कैसे गया? To be honest अच्छा नहीं गया। और खाना कैसा लगा? To be honest बकवास था। तो मैंने क्या यूज किया, हिंदी सेंटेंस के अंदर इंग्लिश सेंटेंस यूज किया। दोस्तों मैं यही कहना चाह रहा हूं, इंप्रूवमेंट जो मेरी क्लासेस हैं वो इंप्रूवमेंट क्लासेस हैं, और मैं इसमें यही बताना चाह रहा हूं कि आप अपने हिंदी सेंटेंसेस के अंदर इंग्लिश सेंटेंसेस को ऐड कीजिए। इससे क्या है कि आप जो बात कह रहे हैं वो सामने वाले को और ज्यादा इंप्रेसिव लगती है। आज के टाइम में ज्यादातर लोग प्रायोरिटी देना चाहते हैं इंग्लिश को, लेकिन जिनको इंग्लिश बिल्कुल नहीं आती वो क्या करें, जो सेंटेंसेस नहीं बना पाते वो क्या करें? मैं तो ये कहता हूं सेंटेंसेस कंप्लीट नहीं बना पाते हो कोई फर्क नहीं पड़ता है, सेंटेंसेस के अंदर इंग्लिश वर्ड्स यूज करो, इंग्लिश सेंटेंस यूज करो। इसलिए मैंने आपके लेके आया फ्रेजेस। तो to be honest मतलब सच कहूं तो, रियली में अगर मैं आपको बताऊं तो ये था मेरा to be honest. अब मैं बात करता हूं little by little. Little by little, little by little का मतलब होता है थोड़ा थोड़ा करके, थोड़ा थोड़ा करके। दोस्तों हम लोगों की आदत होती है, स्पेशली एक स्टूडेंट की बात करें तो कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो रोजाना थोड़ा थोड़ा पढ़ते रहते हैं, थोड़ा थोड़ा पढ़ते रहते हैं, और जब एग्जाम आता है तो उनको बिल्कुल भी माइंड में प्रेशर नहीं होता। लेकिन कुछ ऐसे स्टूडेंट्स भी होते हैं कि जब उनको पढ़ाया जाता है उस टाइम तो वो स्टडी नहीं कर रहे होते हैं, लेकिन जब एग्जाम टाइम आता है तो वो सारा वर्कलोड अपने सर पे रख लेते हैं और पढ़ना स्टार्ट करते हैं, लेकिन उस टाइम उन्हें वो चीज़ें इतनी ईजीली क्लियर नहीं हो पाती है।
लिटिल बाय लिटिल का मतलब है थोड़ा थोड़ा करके। मीन्स मैं कहना चाहता हूं कि लिटिल बाय लिटिल हमें पढ़ते रहना चाहिए, थोड़ा थोड़ा करके हमें पढ़ते रहना चाहिए। तो आपने देखा लिटिल बाय लिटिल हमें पढ़ते रहना चाहिए, हमें अपने काम को लिटिल बाय लिटिल करते रहना चाहिए, हमें अपने काम को थोड़ा थोड़ा करके करते रहना चाहिए। तो दोस्तों देखा मैंने अपने हिंदी सेंटेंस के अंदर मैंने कितने इजीली अपने एक फ्रेज को यूज कर दिया, लिटिल बाय लिटिल। अब मैं बात करता हूं up in the air. Up in the air, up in the air मतलब हवा में ऊपर। हवा में ऊपर क्या होता है, क्या यूज होगा इसका, क्या मतलब होगा दोस्तों? इसका मतलब होता है निर्णय, निर्णय लेना बाकी है या डिसीजन अभी पेंडिंग है, डिसाइड नहीं किया है। ऐसा काफी मतलब निकलता है इसका। यहां पर निर्णय लेना बाकी है, डिसीजन लेना बाकी है, डिसीजन अभी पेंडिंग है। फॉर एग्जाम्पल सीबीएसई के टेंथ और ट्वेल्थ के एग्जाम पर अभी डिसीजन लेना बाकी है, तो मैं इसको सेंटेंस में बोलने की कोशिश करता हूं कि टेंथ और ट्वेल्थ के सीबीएसई एग्जाम के जो डेट शीट है वो अभी अप इन द एयर है। अप इन द एयर मतलब उस पर अभी डिसीजन लेना बाकी है। The result, sorry, the exam of CBSE tenth and twelfth, CBSE tenth and twelfth decision is up in the air. तो दोस्तों देखा आपने, मैंने कितने इजीली अपने इन फ्रेजेस को हिंदी और इंग्लिश सेंटेंस में यूज किया। तो दोस्तों कैसी लगी आपको हमारी वीडियो? आई होप आपको हमारी छोटी सी वीडियो अच्छी लगी होगी, और अच्छी लगी होगी तो प्लीज इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बने रहें AMROZ INSTITUTE के YouTube Channel के साथ।